हेलो स्टुडेंट आज हम बात करते हैं एक नया टोपिक के साथ जिसका नाम है अबगास कोर अबगास कोर की बात करते हैं तो यह बहुत इंपोर्टेंट टोपिक है जो बहुत बार एक्जाम के अंदर पूछा जाता है तो हम इसकी आपे एक्जाम बेस के अकोर्डिंग बात करते हैं तो पहले देखते हैं कि अबगास कोर होता क्या पहले बात करते हैं कि अबगास कोर है यह वर्ड दिया किसने था तो यह जो वर्ड था इसको ओरिजिनेट करने वाले थे डॉक्टर विर्जिनिया अपकार डॉक्टर विर्जिनिया अपकार के द्वारा एक स्कोर सिस्टम बनाया था उस स्कोर सिस्टम का नाम था अपकार स्कोर ये डॉक्टर विर्जिनिया अपकार 1952 के अंदर एक स्कोरिंग सिस्टम डेवलप किया था जिसका नाम क्या था अब यह जो अबगा स्कोरिंग था इसका क्यूशन बनता है कि अबगा स्कोरिंग करते किसके लिए हैं तो हम बोलते हैं अबगा स्कोरिंग पेसेंट की कंडिशन को असेज करने के लिए क्या दाता है तो सेकिंड क्यूशन इसका यह बनता है कि कंडिशन क होती है कि अबगार स्कोरिंग करवाते हैं तो कितने पेरामेटर को assess करवाते हैं तो जब पेरामेटर की बात आ जाए तो यहां पर 5 ऐसे पेरामेटर होते हैं दिन को इसके अंदर क्या करवाते हैं assess करवाते हैं तो 5 पेरामेटर assess 5 पेरामेटर को इसके अंदर assess करवाते हैं ठीक है pan haben इसकी बात करेंगे तो यह जो पांTS pDR मिopiaस होते हैं ठीक है यह जो अभगारि के scoring देते हैं तो यह 0 से तो start करते हैं और 2 तक इसका score है ठीक है कहां से start करते हैं student तो 0 score से start करते हैं 0 score to 2 score 0 से 2 score के लिए यूज करूते हैं जिए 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 जो से 2 score की बात करें तो बात यह है की 0 score को देते हैं जहां पर baby की condition बहुत जादा poor हो जाती है जिसके अंदर person की severe disnea प्रेक्तर से severe distress देखने को मिले उसके अंदर score कितना रहना जिएरो गारा और बेबी की condition बहुत अच्छी है, excellent condition है, तो फिर score कितना रहेगा, 2, क्योंकि हम जब table बनाएंगे तो आपको बताएंगे, कि 3 categories के divide करेंगे, 0, 1, 2, तो 0 किसको देते हैं, जहाँ पे, बिल्कुली कुछ response नहीं आते हैं, अब send रहते हैं, और 2 उसमें देते हैं, जहाँ पे, स और 2 score यूज़ करवाते हैं, very excellent, very excellent condition, very excellent condition के लिए उसमें देते हैं, 2 score, clear, अब देखो जो हम 5 parameters की बात की थी, कि अबगा स्कोरिंग के अंदर कितने scoring का मात करते हैं, तो 5 parameters, वो 5 parameter कौन-कौन से हैं, तो यहाँ पे हम वो भी देखते हैं, अब देखो 5 parameters को हम इतना easy तरीके से आपको बताया है, ताकि exam के अंदर एशा पूछा जाए, कि एक baby का अबगा स्कोरिंग के अंदर, सबसे पहल जैसे हमने इस अबगार के voting पढ़ेंगे तो a4 appearance आता है, a4 appearance लेकि appearance को पहले use नहीं करवाते हैं, ठीक है, appearance को पहले score नहीं देते हैं, तो आपको इसको easy तरीके से याद रखने के लिए हमने इसको बना दिया प्रागा, क्या बना दिया, प्रागा, इस sequence में person को says करके score दे हैं, तो सबसे पहले आएगा, वो आएगा pulse, pulse rate, ठीक है, दूसरा आएगा, r4 respiratory, respiratory effort, not rate, effort, respiratory effort, next a4 activity, a4 activity, muscle stone, muscles की tone, activity, okay, next G4, grimace या reflex, grimace या reflex, yes, और a4 होता है, अब आएगा appearance, appearance, appearance को skin color बोलते हैं, वो skin के color को यह तो appear कर रहे हैं, skin color, skin color, तो यह 500 parameters हैं, यह 500 parameter हम अबगा scoring में चेक करते हैं, और इस sequence में चेक करते हैं, यह भी आपको याद रगना है, प्रागा, तो P for pulse, R for respiration, A for activity, G for grimace, A for appearance, clear, okay, table की बात करते हैं, जिसके बारे में copy question आए वे हैं, तो यहाँ पे देखो, दो question बनते हैं, यहाँ पे rate नहीं आती है, क्या आता है, effort आते हैं, सबसे पहले किसको चेक करते हैं, pulse को चेक करते हैं, clear, ओके, अब देखो, table की बात करें, हम scoring दे रहे हैं, तो हम table को तिन categories में divide करते हैं, student, पहला आता है, इसके features क्या हैं, भाई क्या क्या involve करेंगे हैं, तो features हो गए, ठीक है, दूसरी हम बात करेंगे, यहां पर बात करेंगे, zero score, ठीक है, तीसरी बात करेंगे, one score, one score, और fourth one है, two score, इस परकार से हम scoring देंगे इसको, ठीक है, बहुत easy है, easily समझ में आएगा, फ्रोड़ा सा concentration रखना इधर, देखो, ठीक है, पहला features की बात करेंगे, तो सबसे पहले हम कौन सा parameters use करवा रहे थे, तो सबसे पहले parameter use था pulse rate, यानि heart rate भी बोलते है ना इसको, heart rate, बेबी के अंदर normal heart rate होती है, 120-140 bit per minute होती है, यहां पर हम बात करेंगे, कि सबसे पहले heart beat, तो यदि heart, यदि persons में है नहीं, absent है, क्या है, absent है, तो score कितना जाएगा, 0, क्योंकि उसमें heart rate देखने को नहीं मिल रहे है, तो कौन सा score दोगे, कुछ नहीं दोगे, 0 वाला, next बात करें, यदि किसी baby के अंदर heart beat कितनी है, 100 beat per minute, 100 beat per minute, तो कितना score दोगे, एक score, अब देखो, आपको पता है, कि heart beat है, 120 से 140 beat per minute, ठीक है, अब किसी में 100 से कम आ रही है, तो उसको एक score देंगे, 100 से ज़्यादा मतब 120 हो रही है, तो फिर, यह normally है, और क्या है, 100 beat per minute से ज़्यादा है, तो उसको आप कितना नमर दोगे, दो नमर दोगे, तो पहली बात clear होगी, ओके, दूसरी बात करते हैं, respiration, respiratory effort, yes, respiratory efforts, जो यह baby के द्वारा effort लगाए जाते हैं, उनके लिए उच करवाते हैं, यहाँ पे कोई efforts नहीं आ रहे हैं, तो यह भी क्या होगा, absent, कोई efforts नहीं है, तो क्या होगा, absent देखने को मिलेगा, इसके लाभा बात करें कि एक baby के अंदर cry तो हो रही है, लेकिन वो एक तरह से irregular slow cry है, irregular slow cry को कितना score देंगे, एक score, irregular, irregular, slow cry, चीक है, इसमें cry तो कर रहा है, वे भी लेकिन slow cry कर रहा है, तो आपको एक नमर देना है, यहाँ पे good और vigorous cry है, good, vigorous cry है, तो कितना score दोगे, दो score दोगे, clear, तो इस परकार से यह respiration effort की बात है, यहाँ पे rate नहीं है, इसलिए मैंने नहीं लिखा कि 30 से 60 bit per minute है, वो यहाँ पे rate नहीं लिखा नहीं है, ठीक है, तो efforts होगे, तीसरी बात करते हैं, activity की, muscle stone की, activity या muscle stone, muscle stone, अब देखो muscle stone का मतलब है हो गया कि muscles के अंदर contraction, relaxation, ठीक है, जैसे हम, जब भी, skeletal system आएगा, उसमें पढ़ते हैं कि एक baby का flexion, extension, यह क्या हो रहे हैं, एक तरह से muscles के tone ही है, मसल्स के tone किसको बोल रहे हैं, मसल्स में contraction होना, जब आप ऐसे hands को flex करते हो, तो इस परकार से muscles का हो रहे हैं, contract हो रहे हैं, yes, और extension कर रहे हो, इस परकार से, muscles के यह क्या है, tone है, ठीक है, यह tone baby के अंदर, यदि अच्छे हैं, तो दो score देते हैं, और यदि थोड़े बहुत ही अच्छे हैं, तो एक, और है यह नहीं, paralysis हो गया पूरी body, कोई movement नहीं है, तो फिर क्या देंगे, हम उसको zero score देंगे, तो पहले के अंदर क्या रहेगा, तो बोलेंगे, कोई activity नहीं है, zero score मिल रहा है, flaccid, flaccid का मतलब, extremities या फिर muscle strong में, कोई activity नहीं है, paralysis वाली condition, flaccid condition, clear, एक score देते हैं, जिसके अंदर minimum, minimum extension, not extension, sorry, flexion, minimum flexion of extremities, यदि extremities में minimum flexion देखने को मिले एक, और अच्छा flexion मिले good, good flexion, और अक्स्ट्रिम, यदि extremities में अच्छा flexion मिले तो क्या बोलेंगे उसको, good वाली condition, और good वाली condition में कितना score देते हैं, two score, तो तीन parameter यहां पे complete हो गए, yes, तो ओके, चोथा parameter की बात करते हैं, क्या है, प्रागा के अंदर देखा था, G, तो यहां पे G क्या है, तो बोलेंग और ग्राइ में इसमें क्या देख रहे थी, reflex, ठीक है, persons के reflex, और reflex की बात करें, कि बेबी के आप suction कर रहे हो, ठीक है, बेबी में कोई sneezing, कोई coughing नहीं देखनी को मिल रही है, इसका मतलब उसमें reflex नहीं है, और reflex नहीं है, इसका मतलब score कितना है, zero score है, तो no response, zero score, no response, zero score, ठीक है, इसके अलाब बात करें, कि आप बेबी के सक्सन कर रहे हो, उस सक्सन के दोरान minimum reflex, या बोलें कि minimum action arise करा कब, जब सक्सन कर रहे हो, minimum sneeze कर रहा है, minimum coughing कर रहा है, तो फिर आप उसको कितना score दोगे, one score दोगे, तो यहाँ पर देखने को मिलेगा, minimum, minimum response, of suction, minimum response of suction, या फिर snitch, सिनीज होगी लेकिन वो minimum होगी, तो फिर कितना score जाएगा उसको, एक, यहाँ पर बात करें, कि एक तरह से, well response है, बेबी के अंदर cupping भी बहुत अच्छी है, तो उसको score कितना जाएगा, दो score, तो यहाँ पर, well response, और बोले तो सक्सन के अग़ों, cupping हो रही है, cupping, cupping किसके against, और यहाँ जब बेबी में सक्सन कर रहे हैं, उस सक्सन के दोरान, बेबी में cupping देखने को मिल रही है, बहुत अच्छी तरह से देखने को मिल रही है, तो फिर उसको कितना score देंगे, दो score देंगे, स्नीजिंग होती है, बेबी में सक्सन के दोरान, लेकिन बहुत कम होती है एक score देंगे बेबी के अंदर कोई response नहीं आता तो फिर score कितना देंगे zero score देंगे clear तो यह बाते दो चार parameters के हमने complete कर ली और एक parameter और बच गया जिसका नाम क्या है appearance देख रहे हैं तो क्या देख रहे हैं वहाँ पे बेबी का body का या skin का color देख रहे हैं ठीक है तो फिप्त parameter कौन सा हो गया appearance यास स्टूडेंट अपिरेंस की बात करें तो appearance के अंदर यह दी पूरी body क्या हो जाए पूरी body blue हो जाए या कोई color arise नहीं करा पूरी body blue हो रही है तो कितना score देंगे तो हम बोलेंगे zero score whole body whole body color कैसा बोलेंगे blue is yes तो हम blue is color बोलेंगे इसका मतलब पूरी body के अंदर ही क्या हो रहा है abnormality sinosis हो रहा है तो zero score जाएगा ठीक है एक score का बोलते हैं जब trunk वाला part trunk क्या हो pink हो trunk pink हो extremities क्या हो तो हम बोलेंगे extremities yes blue हो ठीक है trunk वाला pink हो या कि center वाला part pink हो लेकिन extremities वाला part क्या हो blue हो तो उसको कितना score देंगे एक score extremities blue होती है उसके लिए acrocinosis पूरी body blue हो जाती है उसके लिए पूरा body sinosis हो रही है और especially extremities है तो उसके लिए acrocinosis clear तो यहाँ पे acrocinosis को आप एक number देते हो एक बात करते हैं दो number किसको देते हैं whole body क्या हो जाए pink हो जाए तो पिंक किस कलर पिंक कलर बोड़ी है इसका मतलब बेबी के अंदर बोड़ी के अंदर oxygen है वो proper रूप से transport हो रही है तो बोड़ी का कलर क्या मिलेगा आपको पिंक मिलेगा तो इस परकार से कई बार question पूचते हैं कि एक बेबी है वो lucid या vigorous cry कर रहा है ठीक है उसके अंदर slow response देखने को मिल रहा था तो कितना score जाएगा तो फिर हम इसके according score काउंट करेंगे कि placid में 0 था लेकिन vigorous cry में क्या था दो score था तो इस परकार अब देखो इसके कुछ result देखते हैं कि बेबी में score इतना रहे तो क्या देखने को मिलेगा और इससे ज्यादा रहे इससे कम रहे क्या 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 अब नॉर्मल्टी आती है क्या क्या intervention करते है तो यह चीज़े भी इसे में देखते हैं देखते हैं result अब का scoring का result तो यह को result की बात करें यदि किसी person के अंदर score 7 to 10 हो अब का score का score कितना हो 7 to 10 हो इसका मतलब यहां पे कोई distress बगेरा नहीं है ठीक है no distress no distress और यह दस ही थोड़ा कम हो जाए तो mild distress भी देखने को मिल सकता mild distress ठीक है यह condition हो सकती है अब होता क्या है कि इसमें इदर distress ही नहीं हो रहा तो कोई intervention की जूरत ही नहीं है हम routinely care देते हैं जैसे देते आ रहे हैं बेबी के तो यहां पे को intervention की special जूरत नहीं होती है तो routine care देते हैं और कुछ नहीं देना है क्या करना है routine care routine care yes provide और कुछ नहीं करना routine care देना है पहला sentence clear हो गया दूसरी की बात करते हैं दूसरा score देखते हैं जिसमें हमने देखा कि यदि 4 score कितना हो जाए 4 to 6 score हो जाए तो अब की बार आपका parameter है वो proper रूप से function नहीं कर रहे हैं तो यहां पे score कम हो जाएगा इसका मतलब moderate moderate distress यानि अब की बार बेबी में distress हुआ है लेकिन कैसा हुआ है moderate हुआ है तो हम बोलेंगे उसका intervention करेंगे सबसे पहले बेबी को सांस नहीं आ रहा है easily तरह से तो उसको फिर हम क्या करेंगे suction करेंगे तो सबसे पहला intervention suction airway को क्या कर दिया clean कर दिया पहला suction कर दिया अब suction करने के बाद में stimulation करते हैं करने से क्या होता है वापिस function restore होने के chance रहते हैं ठीक है तो suction कर दिया airway clear होगी फिर क्या करेंगे baby को stimulate करेंगे तो दूसरा काम stimulation 2 लेकिन फिर भी कोई response नहीं दिया आपने stimulate भी रिस्पांस नहीं दिया तो फिर क्या करेंगे हम position देंगे ऐसी position देंगे कि baby की जो क्या हो जाए सीधी हो जाए स्ट्रेट हो जाए तो बेबी की ट्रेक्या को सीधी करने के लिए कौन सी पॉजिशन तो हम बोलेंगे स्नेफिंग पॉजिशन कौन सी पॉजिशन देना बेबी को पॉजिशन देना है यह लोग पॉजिशन दिया और कौन सी पॉजिशन दिया स्न Sniffing Position, Yes student, Sniffing Position देने से होगा क्या, Trachea State, Sniffing Position बोलते हैं किसको है, जिसके अंदर, जैसे यह हमारी जो Head है, चीक है, इस Head का यह क्या है, Extension हो रहा है, इसको पीछे की तरब ले जाएंगे, तो Hyper Extension, लेकिन यहां पर Slightly Extension कर रहें, बहुत है, Hyper हो गया, रोज पोजिशन हो जाती है, और Slightly कर दिया तो, This is the Sniffing Position, तो Slightly Extension of Head, क्या बोलेंगे, Sniffing Position, Slightly, Extension, Extension of Head, ठीक है, इसको बोला जाता है, Sniffing Position, तो लोग, Sniffing Position से भी फिर है, Persons की Recovery, नहीं होए, उसके अंदर कोई Changes नहीं देखने को मिला, तो Last में फिर O2 Administered करवाना, यहां पर O2 देना है, वो कौन से, Method से देना है, तो हम बोलेंगे, O2 Wood आते हैं, यानि Baby के Helmet होते हैं, उनको O2 Wood बोलते हैं, उनके द्वारा क्या करना है, फिर यहां पर Oxygen देना है, तो O2 देनी है, लेकिन किसके द्वारा देनी है, O2 Administered करना है, किसके द्वारा करना है, तो O2 Wood के द्वारा, यह Best Method माना है, जब Person में RDS बगेरा होते हैं, तो यहां पर फिर कौन सा Method यूज होता है, और बोडी में ज़्यादा Oxygen जाना भी नहीं है, क्योंकि ज़्यादा Oxygen जाएगी, उसका Utilization नहीं होगा, उसका Toxicity आजाएगी बेबी में, तो बेबी में जो Toxicity रिसर्चे पहले, Retrolental Fibro Place या, यह Condition हम आगे पढ़ेंगे, जब RDS पढ़ेंगे डिटेल के अंदर, तब आप इसको बात करेंगे, Clear? तो यह Moderate वाली Condition है, जो Score कितना रहा? 4 to 6 वाला सो, अब हम 3rd Score की बात करते हैं, जिसके अंदर Scoring बहुत कम हो जाती है, नहीं 0 ही हो जाती है, यह जी Scoring 0 to 3 वाली हो, 0 to 3 Score, ज़्यादा Severe Condition है, Severe Distress, Severe Distress, Clear? जब परसन में Distress क्या हो जाता है, Severe हो जाता है, तो Severe Distress हो जाता है, तो यहाँ पर Oxygen की, अब यहाँ पर रॉली खतम हो गया, ठीक है, अब यहाँ पर Immediately आपको क्या करना है, Resuscitation करवाना है, मतलब Function बिल्कुल कम है, Zero का मतलब क्या हो गया, की Heart Rate नहीं है, Respiration Efforts बिल्कुल नहीं है, Body के अंदर Tone चले गए, इसके अलाबा, Persons का Appearance पूरा Bluish हो रहा है, ठीक है, यह सारी Condition, R.E.S. का मतलब Severe Condition, और Severe Condition का Treatment क्या होता है, तो हम बोलेंगे Immediate Resuscitation करने से Function Restore करना है, Restore हो जाएना, ठीक है, यह हमारी एक लास्ट एक तरह से Option है, जिसके अंदर हम देखते हैं, कि यह भी कुछ Function Restore कर सकता है, तो हम Immediately क्या करते हैं, Resuscitation, तो Immediate Resuscitation करते हैं, अब एक तरह से CPR ही हो गया, और आप CPR दे किसको रहे हो, एक Newborn को दे रहे हो, तो जब Newborn की बाद आती है, और CPR की बाद दे, Newborn, Newborn के अंदर CPR देना है, ठीक है, अब जब आप Newborn में CPR दोगे, तो देखो तरीका क्या होता है, CPR देना है, आपको पता है कि आप, जिस Ward के अंदर केर दे रहे हो, उसमें एक ही Person हो, कोई और आपको सपोर्ट करने वाला नहीं है, आप बचाने वाले क्या हो, एक ही हो, जब बचाने वाला एक होता है, तो फिर Newborn के अंदर, Newborn के अंदर CPR देते हैं, तो पहले तो देखो दो फिंगर से देना है, किसे देना है, दो फिंगर से देना है, अब देखो फिंगर को रखना कहा है, तो बोलेंगे भई हमको तो यह बताया नहीं कि फिंगर को रखना कहा है, तो देखो फिंगर को रखना है, यह आपका स्टनम है, डाइग्राउंड से देख लेते हैं, यह आपका स्टनम है, जिसको breast bone भी बोलते हैं इस astronom का बीच में से काट किया तो आदा वाग नहीं वा लब हाप हो गया अभी इस हाप का भी हाप करेंगे तो कितना हो जाएगा वन थर्ड हो जाएगा वाग नहीं वा वन थर्ड भाई इसका हाप किया तो हाप हाप और इस हाप का भी हाप किया तो क्या हो गया वन थर्ड तो देखो ये क्यूशन पूचा गया है क्यूशन क्या था कि आपको CPR देनी है तो CPR देते हैं तो astronom की कौन सी side के उपर आप ये जो placement करें ये कौन सी side पे करेंगे तो वहाँ पे आपके option था वन थर्ड या फिर एक तरह से वन थर्ड ओप दा स्टर्णम या हाप वन हाप ओप दा स्टर्णम हाप से भी हाप हो गया वो इसका most common side होती है जहाँ पे हमने क्या क्या fingers को प्रेस्ट इस परकार से finger को क्या क्या फिंगर से हमने compress किया तो देखो पहला यही हो गया कि CPR देना बेबी को तो one recipe क्यू हो one recipe क्यू है तो two finger यूज करवाते है ठीक है two finger यूज करवाएंगे और यदि बचाने वाले यहाँ पे दो है तो फिर क्या यूज करवाना है two thumb यूज करवाना तो फिर क्या यूज करवाएंगे two thumb यूज करवाएंगे यह इससे base होता है finger से भी base method किसको माना है two thumb को अब two thumb में क्या करते है जैसे यह वाला baby है इसको पकड़ के क्या करेंगे दोनु थम से हम क्या करेंगे कहां से दबा रहें आप यह astronom है astronom के one third part के क्या करेंगे compress करेंगे अब compress कितना करना है तो compress की बात करते है जब newborn की बात आजाती है या infant की बात आजाती है तो डेड़ इंच तक ही compress करना ज्यादा नहीं करना है तो ribs टूट जाएंगी तो डेड़ इंच तक क्या करना हमको compress करना है डेड़ इंच तक compress करेंगे और यह compression का ratio कितना रहेगा जब compression कर रहे है बेबी के अंदर एक ratio के वाले तो फिर उसका compression यहाँ पे कितना रहेगा तो बोलेंगे 30 ratio 2 30 ratio 2 कब रहता है जब बचाने वाला एक होता है जब बचाने वाले 2 हो जाते है तो यहाँ पे ratio change हो जाता है कितना हो जाता है यहाँ पे 15 ratio 2 हो जाता है तो यह question आपको बार-बार पूछ सकते है यह पूछा वावी question है कि यदि बचाने वाला 1 है और वो infant है तो फिर वहाँ पे ratio कितना रहेगा compression और ventilation का पर यह जो compression है यह 30 है ventilation कितने यहाँ पे 2 है तो यहाँ पे बचाने वाला 1 होगा तो 30 ratio 2 होगा और बचाने वाले 2 होगे तो 50 ratio 2 होगा ठीक है और compression करना है chest को तो कितना compress करेंगे तो 1.5 inch अचार 1.5 inch का मतलब यहाँ पे 4 cm भी बहुत सकते हैं बात एक ही है ठीक है तो यह 4 cm यहाँ पे 1.5 inch इतना इसको compression करना है कर दिया अब जैसे compression करते हैं उसके बाद में हम क्या करते हैं pulse को भी check करते हैं टाइम टाइम पे pulse चेक करना है कि हार्ट है वो उसके फंक्षन वापिस रिस्टोर हुए है नहीं हुए तो जब बेबी की बात करते हैं इंफेंट की बात करते हैं तो वहाँ पे फिर pulse की side most common कौन सी हो जाती है तो देखो starting जो new bone होता उसमें brachial pulse लेते हैं यहां से लेते हैं brachial pulse लेकिन जो भवी थोड़ थोड़ा बढ़ा हो जाता तो फिमोरल भी pulse यूज़ करवाते हैं फिमोरल पूर्स भी यूज़ करवाते हैं तो कई बार question पूचा जाता है कि जो infant होते हैं उनके अंदर carotid pulse यूज़ क्यों नहीं करवाते हैं कि यहाँ पे आपको assess ही नहीं होगी। इसलिए carotid pulse बच्चों में यूज नहीं करवाते हैं। वो किस में यूज करवाते हैं। अडल्ट में यूज करवाते हैं। तो एक newborn के अंदर हम कौन सी pulse को assess करेंगे। तो brachial pulse पल्स को assess किया। brachial pulse ठीक है। अब देखो इसमें advantage क्या है कि बचाने वाले दो होते हैं। तो हर दो मिनिट के बाद में position change कर लेते हैं। यानि पहले वाला क्या कर रहा था? compress कर रहा था. अब इसारा ठकेगा नहीं क्या हो? ठक जाएगा ना, तो इसलिए दो मिनिट के बाद में दूसरा तो क्या करेगा? उसको ventilate करेगा, ventilation देगा उसको, जो next ता वो क्या करेगा? यहाँ पर compression करने लग जाएगा। तो यहाँ पर risk case m's के अंदर question पूचा गया था, कि एक ratio क्यों है? वो अपनी position कितनी cycle के बाद में change कर लेता है? ठीक है? तो वहाँ पर आपको याद रखना है कि जब 5 cycle हो जाती है, 5 cycle के बाद में position change हो जाती है, यानि 5 cycle बोले या फिर 2 minute बोले दोनुबात एक ही होती है, तो 5 cycle के बाद में position change की जाती है, यह भी याद रखना है, तो 2 minute मान लो, 2 minute के बाद में या 5 cycle के बाद में, क्या कर देना है? Position को change कर देना, जिससे जो ratio होते हैं, वो क्या नहीं होते हैं? fatigue नहीं होते हैं आपे, तो इसलिए यह किया जाता है, ठीक है, दो बात clear होगी, next बात करते हैं, कि 1 minute के अंदर आपको compression, तो आपको पता जल गया कितना करते हैं, लेकिन यहाँ पे फिर ventilation कितना देते हैं, बलाद breathing देना है तो कितना देंगे, तो यहाँ पे देखो हम क्या करते हैं, कि 1 minute के अंदर कम से कम 8 breathe होने चीए, ठीक है, यह क्या होता है, कि second के according होता है, कि 6 to 8 second per minute के according, 6 to 8 second per minute के according क्या करवाते हैं, breathing करवाते हैं, और ventilation यूज करवाते हैं, कितना, तो ventilation होता है, compression होते हैं, sorry, 100 per minute, 100 compression करवाते हैं, 1 minute के अंदर, और एक मिनेट में 6 to 8 ब्रीथ करवा तो इस परकार से इनका क्या होता है एक तरह से रेशियो होता है जिससे CPR देते हैं तब यूज करवाते हैं अब देखो CPR यूज करवाते हैं उस टाइम पर फंक्शन रिस्टोर हो दाते हैं क्योंकि टीश्यू के अंदर ऑक्सिजन की कमी हो रही थी continue और respiratory फैल हो रहा था तो बेबी को किस पर ले लिया हमने ventilation अब देखो ventilation की जब भी बात करते हैं तो एक newborn होता हो उसके अंदर mode पूछा जाता है कई बार कि एक newborn के अंदर हम कौन सा mode यूज करवाते हैं तो जो बेस्ट मोड होता वो CPF होता है CPF को हम यहां पर mostly यूज करवाते हैं तो देखो देख दें CPF की full form क्या है continue positive airway pressure है वो बेस्ट मेथड माना गया है किसमे newborn के अंदर continue positive airway pressure क्या होता है कि पहले हम क्या करते थे पहले ventilation में negative pressure भी उज करवाते थे ठीक है लेकिन आज कल वो negative pressure बंद कर दिया क्योंकि उससे ज़्यादा risk रहते हैं क्योंकि recovery तो होगी नहीं और उसके चकर में person की डेथ हो जाएगी तो negative pressure आज कल यूज करते हैं सारे positive pressure ही होते हैं तो positive continue positive airway pressure है यह mode का नाम है ventilation के mode होते हैं जैसे चार mode हमने पहले आगे पढ़ेंगे हम ventilation के अंदर कि जैसे SIMV mode होता है तो एक बार mode देख लेते हैं SIMV जिसकी full program क्या होते हैं जिसा सेंख्रोनाइज्ट सेंख्रोनाइज्ट intermediate intermediate mandatory ventilation ठीक है इसमें synchronize का मतलब होता है एक तरसे spontaneous use होती है यानि कि spontaneous होती है तो वो mode होता है SIMV और intermediate होती है तो फिर S अड़ जाता है और एक नहे mode आता तो इसको IMV mode बोलते हैं ठीक है तो यह हम adult के अंदर जादा यूज करवाते हैं SIMV mode जब बच्चों की बाद आता है तो बच्चों में कौन सा mode यूज करवाते हैं इस दा continue positive airway pressure continue positive airway pressure है तो यहां पर इसके यह answer आपको याद रखना है newborn वाला mode है ठीक है और synchronize intermediate mandatory ventilation होता है यह हम free पर जादा adult के अंदर यूज करवाते हैं ठीक है तो ventilation जब भी यूज करवाते हैं तो उसके कुछ हम यूज करवाते हैं दोरान कुछ चीज़े चेक करते हैं यह nurse की responsibility होती है कि एक persons के हमने क्या लगा दिया ventilator लगा दिया ventilator लगाने के बाद में उसको क्या करते हैं मोनेटर करते हैं अब मोनेटर करते हैं तो आपको दो चीज़े देखने में मिले जब मोनेटर करते हैं तो इसके अलारम बसते हैं ठीक है ventilator के alarm और इसके alarm दो type के होते हैं कौन कोन से होते हैं एक होती है slow alarm या इसको low भी बोलते हैं low alarm और high low alarm और high alarm तो जब लो alarm और high alarm की बात करें तो low alarm क्या बचता देगो low किसे start हो रहा है L से L का मतलब low L का मतलब leakage मतलब एर कहीं से leakage हो रही है तो फिर कौन सा alarm बचेगा तो हम बोलेंगे low alarm तो L से ऐसे भी याद रख से हो कि low alarm leakage वाला leakage या कई बार क्या होता है कि टूब अगेरा रप्चर हो जाती है लीक हो जाती है तो फिर वहां से हवा निकलती रहती है और उस टाइम पे जो alarm है वो प्रोडूस होता है उसको low alarm बोलते हैं तो रप्चर होने के कारण या फिर एक तरह से leakage होने के कारण जो alarm देखने को मिलते हैं वो कोई से alarm होते हैं वो low alarm ठीक है ऐसे याद रख सकते है high alarm क्या होते है ऐसे alarm जिसमें देखो यहाँ पे तो एर निकल रही थी इसलिए थोड़ी बहुत जा रही थी ना थोड़ी बहुत ही बार निकल रही थी तो low आले यहाँ पे एर बिल्कुली बंद हो गई कि कई बार क्या होता है कि ब्रॉंकस होते हैं वो बिल्कुली बंद हो जाते हैं उसमें स्पाज माजाता है या पर ट्यूब के अंदर ऐसा obstruction आ गया कि अब एर जाई नहीं रही तो obstruction हो जाना या फिर ब्रॉंक्यो स्पाज माजाना उसमें जो sound produce होते हैं या alarm होते हैं वो कौन से होते हैं high alarm देखने को मिलते हैं तो यह आपको याद रखना है कि high alarm किसमें देखने हो मिलते हैं obstruction में obstruction के अंदर इसके अलावा bronchio spas bronchio spas ठीक है student याद रखना कि जो persons होते हैं उनके अंदर low alarm किसमें देखने हो मिलता है और high alarm किसमें देखने हो मिलता है जब हम ventilation का use करवाए ठीक है अब देखो क्या होता है कि person क्या आपने ventilation लगा दिया आई यहाँ पर ventilation के दोरान जो ventilator आप use कर रहे हैं आप फिर body माने की नहीं क्योंकि body के अंदर वोई activity सेम और यह पिछले 7 दिन से तो वहाँ पर फिर एक अलगी abnormality आती है यदि किसी baby के आपने 7 दिन तक same mode के उपर रखा है तो उसमें एक abnormality आती है जिसको क्या बोलते हैं pneumothorax pneumothorax की condition आपको वहाँ पर देखने को मिल सकती है कई बार थोरे से cavity में हवा बर जाती है एक ही mode का ज्यादा यूज करवाने से ठीक है और एक चीज और होती है कि ज्यादा mode यूज करवाने से लंबे टाइम तक infection भी होते हैं जिनको कौन से infection बोलते हैं ventilator associated pneumonia क्या नाम होता है उसका ventilator associated pneumonia इसका क्यूशन बना हुआ है तो इसका क्यूशन भी देखते हैं ventilator associated pneumonia ventilator associated pneumonia यारी ऐसा infection जो ventilator के जो parts ते जिसे ट्यूब अगेरा थी उनसे इस्प्रिड हो गया ventilator associated pneumonia होता है वो most common जिसका positive agent होता है pseudomonas ये pseudomonas bacterial infection जो develop करता है ventilator associated pneumonia अच्छा इसके हम पहले भी बात की दि कहां भी क्या था इसके हमने पहले बात की दि external otitis media होता है external sorry external otitis होता है उसका भी causative agent क्या था ये ही था pseudomonas था इसके अलावा जो person जल जाते हैं burn हो जाता है तो burn वाले person में sepsis होता है वो sepsis भी किसके कार्ण होता है pseudomonas के कार्ण होता है एक person में मरने का second most common कारण होता है low key first most common जो burn वाले patient होते हैं उनमें जो sepsis होता है sepsis का मतलब क्या होता है कि sepsis का मतलब यह होगा कि bacteria है वो अमारे blood में चला गया और systemic हो गया generalize infection हो गया तो उसको क्या बोलेंगे sepsis यह किस में हो रहा है burn वाले किस के कारण हो रहा है तो बोलेंगे pseudomonas के कारण हो रहा है और इस वाला मरने का यह वाला जो कारण है यह कौन सा है second most common कारण है तो first most common कारण क्या है burn का तो बोलेंगे कि hypovolemia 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 क्योंकि कि इसमें क्या होता है कि fluid shift हो जाए जो internal fluid होता है वो shift हो जाता है और fluid की कमी आ जाती है person शोक में चला जाता है hypovolomic soak बोलते हैं उसको उसके कारण person की डेथ होने के सबसे ज़्यादा कारण है वो जो burn वाले बेबी होते हैं या जो भी person होते हैं उनके बैतर गंटे से पहले पहले मरने के चांस ज्यादा होते हैं बाद में चांस कम हो जाते हैं तो सबसे पहले जो मरने कारण होते हैं वो भी 48 से बैतर गंटे में सबसे ज्यादा यह कारण होते हैं 48 से 72 आवर्स में डेट का रीजन ज्यादा होता है और ज्यादा क्या होता है हाइपोवोलेमिया होता है तो ये भी कई बार आपको क्यूशन पूछ लेते हैं तो ये भी आपको यहाँ पे क्लियर हो जाने चीए तो ये हमने एक बात किये अबगा स्कोरिंग के अंदर जब सीवेर डिस्ट्रेश हो जाता है तो फिर हम immediate resuscitation करते हैं और बेबी के जितने भी functions होते हैं उनको restore करने की कोशिश करते हैं तो इस परकार से बेबी को क्या कर लेते हैं परवेंट कर लेते हैं अब देखो जब भी CPR देते हैं तो कई बार हम drugs यूज करवाते हैं कौन सी drugs यूज करवाते हैं यहाँ पर adrenaline आज़ा कई बार पूछ लेते हैं कि CPR देते हैं CPR के दोरान जो drugs यूज करवाते हैं adrenaline बगएरा जो heart को stimulate करने का काम करती है यह adrenaline के root ही पूछ लेते कि CPR के दोरान जो emergency drugs यूज करवाते हैं उनका root कौन सा होता है तो बोलते हैं intra-tracheal direct देते हैं intra-tracheal intra-tracheal, atropine, adrenaline बगएरा ये सारी emergency drug होती है इसकी अलावा drugs होती है Nalaxal ये भी एक तरह सी drug है, emergency drugs है indo via renaline, atropine, nalexal ये सारी emergency drug होती है जो कौन से root सी देते हैं intra-tracheal, baby के direct tracheal सी है देते हैं अच्छा देखो क्या होता है कि इसके अंदर IV भी दे सकते हैं लेकिन IV से भी ज्यादा या fast action करेगी कौन सी intra-tracheal क्योंकि आप trachea में दे रहे हैं तो direct किदर जाएगा lungs में अब जारा blood है वो oxygen लेने भी lungs में आ रहा है तो direct action होगी heart के उपर और direct action होगी तो restore के होने के जादा इसके अंदर chance देखने होगी ठीक है तो इसके यहाँ पर हमने बात किया है अब का scoring की clear student I think ठीक है next video के साथ हम फिर मिलते हैं thank you